दोस्तों, आपको बहुत बहुत प्रणाम। क्या आप जानते हैं किस कारण स्त्रियां कभी नहीं फोड़ती हैं नारियल? नारियल को श्रीफल के नाम से भी जाना जाता है और इसे भारतीय संस्कृति में अत्यधिक पवित्र माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जब भगवान विष्णु ने पृथ्वी पर अवतार लिया तो वे अपने साथ तीन महत्वपूर्ण चीजें लेकर आए: लक्ष्मी, नारियल का वृक्ष और कामधेनु। इन तीनों का भारतीय धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व अत्यंत गहरा है। विशेष रूप से नारियल के वृक्ष को श्रीफल कहा जाता है, जहां श्री का अर्थ लक्ष्मी होता है, अर्थात नारियल को लक्ष्मी और भगवान विष्णु का फल माना गया है। इस प्रकार श्रीफल में त्रिदेव अर्थात ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना जाता है और यही कारण है कि इसे पूजा में विशेष रूप से चढ़ाया जाता है। श्रीफल भगवान शिव का परम प्रिय फल है और इसका विशेष महत्व है। इसके ऊपर बनी तीन आंखों को त्रिनेत्र के रूप में देखा जाता है, जो भगवान शिव के त्रिनेत्र का प्रतीक होती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार श्रीफल के सेवन से शारीरिक दुर्बलता दूर होती है और इसे इष्टदेव को चढ़ाने से धन संबंधित समस्याओं का समाधान होता है। भारतीय पूजा पद्धति में नारियल का विशेष स्थान है। कोई भी वैदिक, धार्मिक या सामाजिक पूजा श्रीफल के बिना अधूरी मानी जाती है। विशेष रूप से एक महत्वपूर्ण बात यह है कि महिलाएं नारियल नहीं फोड़ती हैं। इसके पीछे एक धार्मिक कारण यह है कि नारियल को बीज के रूप में माना जाता है, जो उत्पादन और प्रजनन का प्रतीक होता है। चूंकि स्त्रियां स्वयं बीज रूप में नए जीवन को जन्म देने की क्षमता रखती हैं, इसलिए उनके लिए बीज रूपी नारियल को फोड़ना अशुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नारियल फोड़ने से प्रजनन क्षमता प्रभावित हो सकती है और इसी कारण से धार्मिक रीति रिवाजों के दौरान नारियल को केवल पुरुषों द्वारा ही फोड़ा जाता है। विशेष रूप से भगवान शनि की शांति हेतु नारियल के जल से शिवलिंग पर रुद्राभिषेक करने का शास्त्रीय विधान भी है। भारतीय वैदिक परंपरा के अनुसार श्रीफल शुभता, समृद्धि, उन्नति, सम्मान और सौभाग्य का प्रतीक होता है। इसे विभिन्न धार्मिक और सामाजिक अवसरों पर भेंट स्वरूप भी प्रदान किया जाता है। उदाहरण के लिए, किसी विशिष्ट व्यक्ति को सम्मान देने के लिए ऊनी शॉल के साथ श्रीफल भेंट किया जाता है। भारतीय सामाजिक रीति रिवाजों में श्रीफल को शुभ शगुन के रूप में भेंट करने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। विवाह की सुनिश्चितता के लिए तिलक के समय श्रीफल भेंट किया जाता है ताकि शुभ फल प्राप्त हो।
यहाँ तक कि अंतिम संस्कार के दौरान भी श्रीफल का महत्व होता है और इसे चिता के साथ जलाया जाता है। इसके अतिरिक्त वैदिक अनुष्ठानों में सूखे नारियल को होम किया जाता है, जो विशेष रूप से शुभ माना जाता है। श्रीफल सिर्फ धार्मिक दृष्टिकोण से ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि यह स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अत्यंत लाभकारी होता है। नारियल में कैलोरी की अधिक मात्रा होती है और इसकी तासीर ठंडी होती है, जो शरीर को शांति और ताजगी प्रदान करती है। इसके कोमल तनों से जो रस निकलता है उसे नीरा कहा जाता है, जिसे अत्यंत लज्जतदार और स्वास्थ्यवर्धक पेय माना जाता है। नारियल का पानी पीने से शरीर को ताकत मिलती है और यह तंत्रिका तंत्र को बल देता है, जिससे मानसिक तनाव कम होता है और नींद भी अच्छी आती है। इसके पानी में पोटेशियम और क्लोरीन होता है, जो मां के दूध के समान माना जाता है। इसलिए जिन शिशुओं को मां का दूध ठीक से नहीं पचता, उन्हें दूध के साथ नारियल पानी मिलाकर पिलाया जाता है, ताकि उनकी पाचन शक्ति बेहतर हो सके। डिहाइड्रेशन की स्थिति में नारियल पानी में नींबू मिलाकर पीने से तुरंत राहत मिलती है और शरीर में जल की कमी पूरी होती है। नारियल की गिरी खाने से काम शक्ति में वृद्धि होती है। इसे मिश्री के साथ सेवन करने से गर्भवती महिलाओं की शारीरिक दुर्बलता दूर होती है और यह माना जाता है कि इससे गर्भ में पल रहे शिशु का स्वास्थ्य और रूप रंग बेहतर होता है। गर्भावस्था के दौरान नारियल का सेवन न केवल मां के लिए बल्कि शिशु के स्वास्थ्य के लिए भी अत्यंत लाभकारी होता है। इस प्रकार नारियल यानी श्रीफल को धार्मिक, सांस्कृतिक और स्वास्थ्य संबंधी सभी दृष्टिकोणों से अत्यधिक महत्वपूर्ण माना गया है। यही कारण है कि यह भारतीय परंपरा में गहरे रूप से समाहित है और इसका उपयोग पूजा पाठ, धार्मिक अनुष्ठान, सामाजिक रीति रिवाज और स्वास्थ्य वर्धक आहार के रूप में होता है। ऐसी ही जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को दबा दीजिए, इससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में अपने विचार भी जरूर लिखिए, इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है। धन्यवाद।